Sahir Ludhianvi साहब का सेंटेनरी साल है और चूँकि मैं आज के दौर में हिंदुस्तानी फिल्मों में लिरिक्स लिखती हूँ तो शायद मुझसे कहा गया है कि मैं उनके गीतों के बारे में कुछ कहूँ, लेकिन ना तो मेरी इतनी काबिलियत है ना हैसियत है कि मैं Sahir Ludhianvi के बारे में कुछ कहूँ। लेकिन बतौर student, just as a student of Indian cinema and Hindustani poetry, मैं एक गाना चुनूँगी क्योंकि मुझे लगता है कि वो Sahir Ludhianvi की राइटिंग का एक मास्टर क्लास है। ना सिर्फ उनकी राइटिंग का, वो एक, अ, हिंदुस्तानी ख्याल, अ, शायरी, कविता, poetry, song writing, lyric writing सबको मिला के एक, अ, वो मास्टर क्लास है। तो किसी भी, अ, अ, शायरी से, अ, पोइट्री से, हिंदुस्तानी फिल्मों के गीतों से मोहब्बत करने वाले, अ, को ये गाना, अ, मेरे ख्याल से स्टडी करना चाहिए। और वो गाना है Barsaat Ki Raat फिल्म का, ना तो कारवां की तलाश है, अ, ना तो हम सफर की तलाश है। गाने का नाम, अ, Yeh Ishq Ishq Hai, इश्क इश्क कव्वाली है, लेकिन वो सिर्फ कव्वाली नहीं, मेरे ख्याल से उसका जो मयार है और उसका जो लैंडस्केप है वो बहुत ही, अ, बहुत ही ऊँचा है, बड़ा है, चौड़ा है। अ, शुरू तो ये गाना होता है, अ, ट्रेडिशनल, अ, क्लासिकल उर्दू शायरी से, लेकिन फिर वो इतनी गलियों से और पहाड़ों से और हिंदुस्तान के खेतों से और, अ, अ, क्या कहते हैं, झरनों से होते हुए बहता है कि आपको, अ, ना सिर्फ, अ, इंडियन, अ, अ, सॉन्ग्स और सॉन्ग राइटिंग के बारे में, बल्कि हमारा जो कल्चर है, हमारी जो तहजीब है, जो जिसे हम गंगा जमनी तहजीब भी कहते हैं, उसके बारे में बहुत कुछ पता चलता है। अ, इसमें, अ, एक, अ, सूफियाना ख्याल भी है, इसमें ब्रज भाषा भी है, इसमें कृष्ण और राधा का जिक्र भी है और मीरा की मोहब्बत का जिक्र भी है और इसमें मूसा का और कोहितूर का जिक्र भी है और इसमें, अ, पंजाब की, मेरे ख्याल से एक, एक, एक छोटी सी पंजाबी उसमें एक इंटरलूड है जिसमें मुझे लगता है कि सोनी महिवाल का या, या जो पंजाब की मिट्टी है और वहाँ की जो, अ, प्रेम गाथाएँ हैं उसका, अ, अ, जिक्र है। तो ये एक, एक, एक क्या कहते हैं, एक, एक कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन है मेरे ख्याल से, अ, इश्क का। And, uh, it's, uh, it's also kind of a cultural poetic history of Hindustan. Uh, और मुझे लगता है कि ये, uh, जो भी इश्क करता है, uh, ना सिर्फ, uh, पोइट्री से बल्कि इस, इस, इस मुल्क से, अ, और इसकी, अ, डाइवर्सिटी से और इसकी, इसके सिंक्रेटिक कल्चर से, उसे ये, अ, गाना, अ, बल्कि, अ, घोल के पी लेना चाहिए, क्योंकि जो, अ, क्योंकि जो क्रिसेंडो है इसका अल्टीमेटली जो गाना जब पहुंचता है अपने उरूज पे पहुंचता है तो वो सारी ये जो धाराएं हैं या मिलके एक हो जाती हैं और इससे ना सिर्फ Sahir Ludhianvi की आ, मास्टरी आ, का हमें एहसास होता है, लेकिन बल्कि हमें अपनी अपनी इस धरती, अपने मुल्क का भी एक एक, एक उसके एक मिजाज का और उसके एक एक क्या कहते हैं कि यूनाइटेड हिस्ट्री का एक एहसास होता है, उसका एक पूरा एक पूरी एक तस्वीर बनती है। तो ये इश्क है, इश्क इश्क है, इश्क इश्क। ये अगर मुझे एक शेर चुनना होता है इस गाने से तो मैं कहती कि तेरा इश्क है मेरी आरज़ू, तेरा इश्क है मेरी आबरू, तेरा इश्क मैं कैसे छोड़ दूं, मेरी उम्र भर की तलाश है। तो Sahir Ludhianvi के ख़यालों का, गीतों का जो ख़जाना है उसमें से मैंने ये एक मोती चुना है। न तो कारवां की तलाश है, न तो हम सफ़र की तलाश है।